नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब channel पे और मेरा नाम है डॉक्टर मोनू मिश्रा। सो, दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं PhD के बारे में, PhD from international, that is international universities और अब्रॉड। मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, मैं आज उन सारे क्वेश्चन के आंसर एक वीडियो में दे दूंगा और I think इसके बाद आपको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो, आज मैं आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर दूंगा जिसमें CV होगा, Research एक्सपीरियंस है कि नहीं है तब दूंगा, Fellowship कितनी मिलती है, Fellowship में गुजारा चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा, कैसे अप्लाई करना है, क्या प्रोसीजर है, क्या डॉक्यूमेंट है, एवरीथिंग जो मैं इस वीडियो में आज आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ कि अगर आप Master लेवल में हैं तो। सो, अगर आप Master लेवल में हैं और आप बाहर से PhD करना चाहते हैं तो सिंपल तरीका ये है कि आपको अपना CV बहुत अच्छा बनाना है। CV अच्छा कैसे बनेगा? CV अच्छा तब बनेगा क्योंकि आप Research के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपको Research एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा, आपको दिखाना पड़ेगा आप एक्साइटेड हैं Research को लेके, आप इंटरेस्टेड हैं Research में लेके और आपने कुछ एक्सपीरियंस पहले भी कर रखा है। तो इसके लिए क्या है, अगर आप मास्टर्स की फर्स्ट या सेकेंड ईयर Student हैं, फर्स्ट ईयर हैं, तो जो भी Science रिलेटेड क्विज होते हैं, Science रिलेटेड प्रोग्राम्स होते हैं, Science रिलेटेड इंटर्नशिप्स होती हैं, वर्कशॉप होती हैं, इसमें आप पार्टिसिपेट कीजिए। मान लीजिए आपके उसमें मतलब यूनिवर्सिटी में कोई वर्कशॉप चल रही है, two days, three days, one day, single day, LaTeX के ऊपर काम चल रहा है, प्रोग्रामिंग के ऊपर कुछ हो रहा है, तो इन सब चीज़ों को आप जाके उसमें पार्टिसिपेट कीजिए। आप अगर कोई लैंग्वेज सीख सकते हैं बहुत ही अच्छी चीज़ है, अगर नहीं सीख सकते कोई कैरेक्टराइजेशन टेक्निक अगर उस पर वर्कशॉप हो रही है वो अटेंड कीजिए, कोई सिंपोजियम हो रहा है उसमें जाइए, कोई डिबेट चल रहा है उसमें जाइए, कोई Science क्विज चल रहा है उसमें जाइए। तो आपको कुल मिला के इस तरह से Science के इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना है ताकि आप अपने CV में मेंशन कर पाएँ। जब आप अपने CV में इसको मेंशन करेंगे तो डेफिनेटली सामने वाले को फील होगा कि आप Research में इंटरेस्टेड हैं, तभी आपने इतने सारे इवेंट्स में पार्टिसिपेट किया है और इससे आपका CV थोड़ा आउट ऑफ द क्राउड होकर निकल के आएगा। ठीक है, अब आते हैं वो Student जो Master के सेकेंड ईयर में है, जो फाइनल ईयर में है। अब बहुत से ऐसे लोग हैं जो मतलब डिसर्टेशन ही नहीं करते, थीसिस ही नहीं करते, तो ये बहुत गलत चीज़ है। अगर आप थीसिस कर रहे हैं तो उसे सीरियसली कीजिए। अगर आपके पास, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको ये ऑप्शन नहीं मिलता है, अगर आपको ये ऑप्शन मिला हुआ है तो आप डेफिनेटली उसे बहुत सीरियसली कीजिए। आप छः महीने का जो भी टाइम दे रहे हैं उसको अटेंटिवली कीजिए, पूरा डेडिकेशन से कीजिए। अगर हो सके तो कोई पब्लिकेशन का काम कीजिए, नहीं हो सकता है तो अपने काम को किसी कॉन्फ्रेंस में भेज दीजिए, किसी प्रोसीडिंग में कर दीजिए, तो इससे बहुत ज़्यादा वो मिलेगा। और साथ ही साथ कोशिश कीजिए कि आप अपने CV को, मतलब आप अपने डिसर्टेशन में कुछ नया सीखें, कोई टेक्निक सीख ली, कोई कैरेक्टराइजेशन सीख लिया, कोई डिवाइस फैब्रिकेशन की चीज़ सीख ली। अगर आप इंटर्नशिप में हैं तो आ, मतलब MBA वगैरह ऐसी चीज़ों में तो आपने सर्वे करना सीख लिया, आपने डेटा का एनालिसिस सीख लिया। कुछ भी आपको ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ सीख के रखनी है जो आपको ये दिखाए कि हाँ आपने लिटरली अपने डिसर्टेशन में किया है। कॉपी पेस्ट मत कीजिए, कॉपी पेस्ट करेंगे तो नहीं चलेगा। तो डेफिनेटली अपना इंटर्नशिप सीरियसली लीजिए। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सर हमारा तो इस बार कोविड के चक्कर में डिसर्टेशन हो ही नहीं पाया तो क्या करें। तो इसके लिए मैं एक मेन बात ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपका डिसर्टेशन नहीं हो पाया कोविड के चक्कर में तो जितने लोग हैं इसमें, उसमें मतलब इस सेमेस्टर में जितने भी लोग हैं उन सबका नहीं हो पाया होगा डिसर्टेशन, क्योंकि सबके साथ कोरोना की सिचुएशन सेम थी। सो, अगर किसी का भी नहीं हो पाया तो definitely it's a even even thing कि आप कोई ऑड वन आउट नहीं होंगे, सभी का नहीं हो पाया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मगर कुछ लोग ऐसे जिनको थ्योरेटिकल काम दिया गया है, आप थ्योरेटिकली सीख सकते हैं, आपने कोई लैंग्वेज सीख ली तो आप क्राउड से स्टैंड आउट कैसे करेंगे। ठीक है, आपने डिसर्टेशन नहीं कर पाए, मगर आप क्या कर सकते हैं, कुछ लैंग्वेज तो सीख ही सकते हैं, कुछ थ्योरेटिकल चीज़ सीख सकते हैं, कोई सॉफ्टवेयर सीख सकते हैं, कुछ भी ऐसा नया कर सकते हैं जो बाकी Student ने नहीं करा है। अगर आपके पास Research Experience नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप डिसर्टेशन ढंग से नहीं कर पाए, मगर आप लैंग्वेज सीख के, कोडिंग सीख के, कोई प्रोग्राम सीख के, सॉफ्टवेयर सीख के एक्सेट्रा वगैरह सीख सकते हैं, जिससे आप ऑड वन आउट हो जाएँ, मतलब क्राउड से आप बाहर आ जाएँ। अब आते हैं तीसरे लेवल के Student जो मास्टर्स पास कर चुके हैं, जिनके पास कोई ना Research Experience है, ना कोई डिसर्टेशन, ना कुछ नहीं है। अब इन स्टूडेंट्स को मैं ये रेकमेंड करूंगा कि ठीक है, आपने मास्टर्स में कुछ नहीं करा, कोई दिक्कत की बात नहीं, और अभी आपके पास Research Experience नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप जाइए किसी मतलब Research प्रोजेक्ट में जाके एनरोल कर सकते हैं। ऐसे बहुत से मतलब प्रोजेक्ट्स निकलते हैं Science के या फिर कॉमर्स के, इन सब चीज़ों के, जिसमें आप जाके प्रोजेक्ट में काम कर सकते हैं। वैकेंसीज निकलती है प्रोजेक्ट तो वो कैसे ढूंढनी है, इसके लिए मैंने आपको तरीका बताया हुआ है, आप मेरी पुरानी वीडियोज़ में जाके देख सकते हैं। तो आप जाइए किसी प्रोजेक्ट में एनरोल कर लीजिए, एक साल काम कर लीजिए। आप जाके किसी छोटी यूनिवर्सिटी में PhD रजिस्टर कर लीजिए, वहाँ एक साल आप Research Experience ले सकते हैं। और आप किसी मतलब किसी ग्रुप में जाके भी थोड़ा बहुत काम कर सकते हैं, Research ग्रुप में। अगर आप किसी प्रोफेसर को लिखेंगे कि मैं इंटरेस्टेड हूँ आपके ग्रुप में काम करने के लिए, तो वो डेफिनेटली कंसिडर करेगा। तो पोस्ट मास्टर्स भी आप कुछ एक्सपीरियंस ले सकते हैं किसी प्रोजेक्ट में जाके, किसी project associate, project intern, research associate, something like जाके आप काम कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, आपको एक Research Experience मिल जाएगा और वो एक साल, डेढ़ साल, छः महीने जितना भी एक्सपीरियंस है वो आपका आगे जाके इस्तेमाल हो जाएगा। अगर आप किसी छोटी यूनिवर्सिटी में भी जाके PhD रजिस्टर करते हैं तो वो उसी PhD का एक्सपीरियंस दिखा के आप अपनी नई PhD किसी अच्छी फॉरेन यूनिवर्सिटी में ले सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं Documents की बात। अब देखिए, मैं एक बात बताऊं, डॉक्यूमेंट का कोई यूनिवर्सल रूल नहीं है। हर यूनिवर्सिटी की डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है। और सीधी बात कि PhD पोजीशन कैसे देखें, तो मैं इस एक वीडियो मैंने बनाई है जिसको मैं एंड में डाल दूंगा कि PhD पोजीशन कैसे देखें। PhD पोजीशन देखने के दो तीन तरीके होते हैं। क्या तो आप किसी वेबसाइट से देख लें, जैसे find a P H D dot com, ऐसे जो मैंने तीन चार वेबसाइट है वो मैं आपको बता दूंगा, वीडियो के लास्ट में उसका डिस्क्रिप्शन है, उसमें देख लीजिएगा, वहाँ से देख लीजिए। या फिर अगर आपको किसी पर्टिकुलर प्रोफेसर के साथ काम करना है, आप जानते हैं Research में कि ये प्रोफेसर मेरी फील्ड में काम कर रहा है, तो आप उसे डायरेक्टली मेल लिख सकते हैं। एंड then अगर आपका स्किल उसके मतलब रिक्वायरमेंट के साथ मैच करेगा तो डेफिनेटली आपको कॉल बैक करेगा या फिर ईमेल लिखेगा और आप उसके हिसाब से देन ट्यूनिंग करके वो आपके लिए पोजीशन क्रिएट कर देगा और आप उसके पास जाके PhD कर सकते हैं। अब आती है इसके अलावा सबसे पहला काम होता है आपको मेल डालना। अगर आप इनफॉर्मली किसी प्रोफेसर के थ्रू जाते हैं तो आपको मेल डालना पड़ेगा। सबसे पहली चीज़ आपको मेल डाल के उसे इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि हाँ मैं आपकी Research में इंटरेस्टेड हूँ, मुझे ले लीजिए। और नहीं तो आप जाके डायरेक्टली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसका स्टैंडर्ड प्रोसीजर मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया है।
अब डॉक्यूमेंट जो बहुत ही जो मतलब मेन डॉक्यूमेंट है वो आपका है एक SOP, statement of purpose, English language test. अगर आप Europe को छोड़ के अप्लाई कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट सिर्फ और सिर्फ आपका एप्लीकेबल होगा USA के लिए, Canada के लिए, Australia के लिए। Europe में आपको ज़्यादा इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट की जरूरत नहीं है, वहाँ पे आपके नॉर्मल काम चल जाएगा, जो आप जो भी आपका डिग्री है उससे काम चल जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट की जरूरत नहीं है। बट SOP जरूरत SOP की जरूरत आपको डेफिनेटली पड़ेगी। SOP के बाद हो सकता है आपसे कोई मोटिवेशनल लेटर मांगा जाए और रिकमेंडेशन तो डेफिनेटली मांगे जाएंगे। तो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन के लिए दो अपने रिव्यूअर को तैयार रखिएगा कि जो आपके लिए लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लिखते हैं। कई बार Research प्रोजेक्ट प्रपोजल भी मांग लेते हैं, बट वो Research प्रपोजल बाद में आता है जब आपका हर चीज़ सॉर्ट आउट हो जाती है कि हाँ भाई आप मुझे ले लेंगे, देन उसके बाद चीज़ें आती हैं, देन वो आपसे Research प्रपोजल में मांगेंगे और Research प्रपोजल बता देंगे कि इस इस टॉपिक के ऊपर लिखना है क्योंकि हमारा काम इस फील्ड के ऊपर है, देन आप Research प्रपोजल भी लिख सकते हैं। उसके लिए भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब आती है CV की बात। CV आपको बहुत ही अच्छा रखना है, बहुत ही स्ट्रीमलाइन रखना है, ठीक है। CV में आपको ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है कि आपके जितने भी मतलब अचीवमेंट्स हैं वो सब मेंशन होनी चाहिए। तो CV सबसे पहले आप भेजते हैं, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए सबसे ज़्यादा चीज़ उसमें मेंशन होनी चाहिए। अब उसके अलावा अब ये जो चीज़ें मैंने बता दी, ट्रांसक्रिप्ट हो गया, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन हो गया, SOP हो गया, मोटिवेशन लेटर हो गया, Research प्रपोजल, इसके अलावा भी कई बार कुछ छोटी मोटी रिक्वायरमेंट्स होती हैं यूनिवर्सिटी की, उसके लिए आपको इतना तो काम करना पड़ेगा कि आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाना होगा, वहाँ पर एक एडमिशन का सेक्शन होता है फॉर PhD, उसके अंदर सारी डिटेल लिखी होती है कि हाँ भाई इस प्रोग्राम के लिए मैं टक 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 ये सारी चीज़ें चाहिए, तो वो चार डॉक्यूमेंट आप जाके इकट्ठा कर लीजिए। अब ये डॉक्यूमेंट के लिस्ट यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी वेरी होती है, हर सारी यूनिवर्सिटी एक जैसे डॉक्यूमेंट नहीं मांगती, कुछ को कम ज़्यादा कुछ भी चाहिए होता है, जैसे यूएस में जीआरई कंपलसरी होता है तो वो भी चाहिए होगा। तो ये मैं आपको नहीं बता सकता कि क्या क्या चाहिए, ये सब आप जाके यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे देखिए। थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, हलवा में कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। तो जाइए, इतनी मेहनत कीजिए, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट देखिए और सारे डॉक्यूमेंट आपको मिल जाएंगे, ठीक। इतने से आपका काम हो जाना चाहिए। तो अब आते हैं नेक्स्ट स्टेज के बाद कि बहुत से लोग चाहते हैं कि भैया मैं अपने पति को ले जाऊं, अपनी पत्नी को ले जाऊं, अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड XYZ सबको अपने साथ ले जाऊं। तो इसके लिए भी कुछ रूल्स एंड कंडीशंस होती हैं। अगर आप मैरिड हैं तो डेफिनेटली आपके हस्बैंड या वाइफ को वीज़ा मिल जाएगा उस कंट्री में जाने के लिए, तो आप उसको ले जा सकते हैं। There are very much provisions कि आप वहाँ पर उसे ले जा सकते हैं। मगर क्या आपके Fellowship इतनी सफिशियंट है? अब यहाँ पे Fellowship के बारे में भी बात करना चाहता हूँ। कई बार होता है कि आपको फुल Fellowship मिलती है, कई बार आपको हाफ Fellowship मिलती है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप उसी मतलब पोजीशन पे जाइए जहाँ आपको फुल Fellowship मिल रही है, जहाँ पे आपके सारे एक्सपेंसेस कवर हो जाएंगे। अब लोग मुझे पूछते हैं कि भाई Fellowship कितनी होती है, कितना पैसा बच जाएगा, कितना क्या कर लेंगे, कितना ये कर लेंगे। तो इसके रूल्स भी अलग अलग है। हर कंट्री में जो Fellowship का अमाउंट है वो अलग अलग होता है, मगर नियरली ऑलमोस्ट हर जगह इतना मिलता है कि आपके सारे एक्सपेंसेस कवर हो जाएंगे। अगर आपको फुल्ली फंडेड पोजीशन मिली तो आपका एक रुपया जेब से खर्च नहीं होगा, मगर आप ये मत सोचिए कि वहाँ जाके आप करोड़ों रुपए बचा भी लेंगे। तो एक्चुअली मेरे हिसाब से तीन तरह के लोग होते हैं और Fellowship का अमाउंट मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप यूएस जाएंगे तो जनरली दो से तीन हज़ार डॉलर पर मंथ, Canada में भी दो से तीन हज़ार डॉलर पर मंथ, Europe में आपके पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ यूरो मिलते हैं, Australia में भी लगभग इतना मिलता है। अब ये ये मत देखिए कि इतना ज़्यादा मिल रहा है, क्योंकि जितना पैसा आपको मिलता है ना उसके हिसाब से खर्चे भी होते हैं। आपकी Fellowship डिपेंड करती है किस स्टेट में है। अगर आप कैलिफोर्निया में हैं तो आपकी Fellowship ज़्यादा होगी क्योंकि वहाँ खर्चे ज़्यादा है। Europe में भी अगर आप म्यूनिक में हैं, जो जहाँ पे मैं गया था रिसेंटली, वहाँ पे Fellowship ज़्यादा मिलती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे खर्चे ज़्यादा है, वहाँ रेंट ज़्यादा है। तो अल्टीमेटली कम ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं होता, सब एक ही लाइन में आ जाते हैं कि सबका खर्चा बराबर ही हो जाता है, at the end same amount बचता है। अगर आप बात करेंगे सेविंग की तो कितना पैसा आप बाहर जाके बचा लेंगे, तो भैया मेरे हिसाब से आप पैसे के चक्कर में बाहर मत जाइए, क्योंकि ये सेविंग दो तीन साल की है, मगर आपको अच्छी PhD करनी है तो पैसा तो सब सेम मिलेगा ऑलमोस्ट, थोड़ा बहुत ही डिफरेंस आएगा, मगर आप अच्छी यूनिवर्सिटी के चक्कर में जाइए। देखिए पैसा बचाने के लिए भी यही रूल है, तीन तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं महाकंजूस, एक होते हैं मॉडरेट, एक होते हैं अय्याश। ठीक है, तो महाकंजूस है वो हर जगह जाके पैसे बचा लेंगे। जो मैंने बहुत से लोग देखे हैं जो आप Europe में हैं मगर आप घर से बाहर ही नहीं जाना चाहते, आप बाहर ही खाना नहीं चाहते, निचोड़ लेंगे अपने आप को बिल्कुल ही। तो ऐसा तो मतलब क्या ही लाइफ जियोगे यार, लाइफ एक ही बार मिलती है। मतलब पंद्रह सौ अगर आपको यूरो मिल रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपके खर्चे हज़ार यूरो या ग्यारह सौ यूरो के आसपास होंगे और आप चार सौ यूरो बचा लोगे, जो कि आपका बत्तीस पैंतीस हज़ार रुपये चालीस हज़ार रुपये के आसपास होता है। तो अगर आप महाकंजूस से जी रहे हो तो आप चालीस हज़ार बचा लोगे। आप मेरी तरह हो मॉडरेट, जिसको बाहर भी खाना होता है, घूमने भी जाना होता है, Europe जाएंगे तो भैया पूरे Europe घूमना भी है, स्विट्जरलैंड भी देखेंगे, Italy भी देखेंगे, Germany भी देखेंगे, France भी देखेंगे, स्पेन भी देखेंगे। तो ये सब खर्चे में आपके हाथ से बीस हज़ार रुपये महीना बचेगा। और अगर आप बिल्कुल ही कतई मतलब ज़िंदगी फुल जीने वाले हैं तो आपका जीरो रुपये बचेगा। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपका खर्चा आप कितना बचा लोगे। बिल्कुल अपने आप को निचोड़ लोगे तो तीस चालीस हज़ार रुपये महीना बचा लोगे, और फुल अय्याशी जियोगे तो एक भी रुपया नहीं बचेगा, क्योंकि अय्याशी की तो कोई लिमिट नहीं होती। बट मॉडरेटली आप बीस बीस पंद्रह बीस हज़ार रुपये हर महीना बचा सकते हो PhD के अंदर, क्योंकि PhD एक्चुअली बचाने का फेज नहीं है, PhD आपकी एजुकेशन है। आप वहाँ पे आपको पैसा दिया जा रहा है कि आप अपना जी सको। It's not a job, it's like a it's like a survival thing कि आपको इतना पैसा दिया जा रहा है कि आप डिग्री कंप्लीट करके, एजुकेशन कंप्लीट करके जी सको। आपको पैसा बचाना है तो आप उसके बाद PhD के बाद जब आपकी इंडस्ट्रियल जॉब लगे या फिर आप पोस्ट डॉक करो या फिर कुछ करो, वहाँ पे जाके आप पैसा बचा सकते हो। तो यहाँ पे अभी आपके पैसे बचाने का इतना स्कोप नहीं होता और मैं आपको रेकमेंड भी नहीं करूँगा कि आप इतना ज़्यादा पैसे के पीछे भागें। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। ऐसा जरूरी नहीं कि Research Experience के बिना PhD नहीं मिलती, डेफिनेटली Research Experience के बिना भी PhD मिलती है। मेरे ऐसे बहुत से जानने वाले हैं जिन्होंने मास्टर्स करा, Master में भी Research Experience नहीं था, उसके बाद कुछ नहीं हुआ, डायरेक्टली उनकी PhD की पोजीशन मिल गई। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखिए और अप्लाई कीजिए। अब आती है बात अलग अलग कोर्सेज के लिए, जैसे physics, chemistry, math, bio, MBA, architecture, सब जगह ना PhD में एडमिशन का रूल ऑलमोस्ट सेम होता है और सब जगह ऑलमोस्ट सेम डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं। अब ये होता है कि Engineering वालों से पेपर का इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि Engineering में पेपर लाना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। और Science वालों से ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि Science में पेपर लाना रिलेटिवली ईजी होता है। तो ऐसा नहीं है, Documents आप जो भी आपको चाहिए सब आपकी वेबसाइट पर रेफर्ड होंगे उस यूनिवर्सिटी की, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाइए, सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट कीजिए। और ऐसा नहीं कि एक यूनिवर्सिटी में और दूसरी में नहीं होगा, तीसरी बहुत यूनिवर्सिटीज़ हैं यार, कहीं ना कहीं तो होगा ही होगा। बस आपको ये सोच के रखना है कि आपको टॉप 200 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर या टॉप 500 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ही एडमिशन लेना है।
उससे अगर आप छोटी यूनिवर्सिटी में लेते हो तो मेरे हिसाब से जाने का फ़ायदा नहीं, क्योंकि फिर तो इंडिया में ही कर लो, फ़ायदा क्या है। तो पैसे के लिए मत जाइए, Research Experience बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता, मैटर करता है मगर ये नहीं कि उसके बिना नहीं होगा, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। पैसा बहुत ज़्यादा नहीं बचेगा, डॉक्यूमेंट आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर मिल जाएंगे, और चाहे किसी भी आप ब्रांच से हो, चाहे आप Chemistry से हो, Physics के हो, Mathematics से हो, आप MBA से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट से हो, लिंग्विस्टिक्स से हो, किस Technology से हो, सबके डॉक्यूमेंट, सबका प्रोसीजर ऑलमोस्ट सेम रहता है और सबको Fellowship मिल जाती है। कई बार अगर आपको Fellowship नहीं मिलती तो गाइड के पास कोई प्रोजेक्ट होता है, बोलता है मैं आपको इस प्रोजेक्ट के अंडर रख लूँगा, तो यहाँ पे भी आप जा सकते हैं। डिपेंड करता है आपके गाइड की पर्सनैलिटी कैसी है। ये नहीं कि आपको बाद में बुला के अरे आपका सिलेक्शन ही नहीं हो पाया, तो आप एक साल वहाँ सर्वाइवल कैसे करोगे, बहुत पैसा लगेगा। तो जब तक आपके पास रियल कमिटमेंट ना हो कि हाँ भाई मैं आपको पैसा दूंगा, तब तक जाना एक मेरे हिसाब से एक वाइस चॉइस नहीं है, अच्छी चॉइस नहीं है, क्योंकि बाद में आके आपको नुकसान हो सकता है। पैसे कमाने के लिए मत जाइए, सेटल होने के लिए मत जाइए, क्योंकि कई जगह सेटलमेंट हो जाता है, मगर कई जगह मैं जानता हूँ लोगों को जो पाँच पाँच आठ आठ साल से एक जगह है सेटलमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो PhD को एक एजुकेशन के लिए सोचिए कि आप एक एजुकेशन लेने जा रहे हैं, डिग्री के मतलब तैयारी के लिए जा रहे हैं। आप ये मत सोचिए कि आप सेटलमेंट के लिए जा रहे हैं, आप इमिग्रेशन के लिए जा रहे हैं। अगर ये सोच के जाएंगे तो आगे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। इसके चांसेस हैं, बट यही एक सोल मोटो नहीं होना चाहिए आपके जाने के लिए। पैसा बचाना भी आपका सोल मोटो नहीं होना चाहिए जाने के लिए कि कितना पैसा मिलेगा, ये सब नहीं। सब चीज़ें कंसीडर कीजिए, ध्यान रखिए अपना, इसे चीज़ होगा। अगर आपको video अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, channel को subscribe कीजिए। यही मेरा बताने का मतलब था। नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ फिर दोबारा आपको मिलूंगा, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, thank you.